नमस्ते मेरे किसान भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त श्याम। यूं तो लोग मुझे कीटनाशक एक्सपर्ट कहते हैं, पर अपनी बड़ाई अब खुद क्या करूं। मेरे किसान भाइयों, अगर आप कपास, मक्का, मूंगफली, सोयाबीन, मिर्च, चाय और टमाटर की खेती करते हैं तो इस दोस्त की बातें ध्यान से सुनिए। अगर आप फसलों में लगने वाले कीटों से परेशान हैं तो बिल्कुल चिंता ना करें, क्योंकि HPM chemicals and fertilisers लेकर आए हैं उन सभी कीटों का नाशक ANTKAAL. ANTKAAL एक बहुउपयोगी कीटनाशक मिश्रण है जो तीव्र उदरीय तथा संस्पर्शीय क्रियाशीलता रखता है। जैसा नाम वैसा काम। बस दीजिए मेरे बातों पर ध्यान और जानिए ये बेहद महत्वपूर्ण ज्ञान। HPM chemicals and fertilisers द्वारा निर्मित ANTKAAL अत्याधुनिक तकनीकों एवं शोध से बना कीटनाशक है। इसकी सिफारिश कपास की फसल पर लगने वाले माहों, तेला, चरदा, टिड्डे की सुंडियां, मक्का में माहों, तेला, चुरदा, टिड्डे की सुंडियां, मूंगफली में पत्ते का टिड्डा, पत्ता खाने वाली सुंडी, सोयाबीन में Stem fly, अदर कुंडलक, मिर्च में चुरदा, फल की छेदक झिल्ली, चाय में चुरदा, अर्धकुंडलक, चाय का मच्छर कीट, टमाटर में चुरदा, फल छेदक झिल्ली और सफेद मक्खी की रोकथाम के लिए की जाती है। जो करे ANTKAAL का सही इस्तेमाल, उसकी खेती हो बेमिसाल। तो आइए जानते हैं ANTKAAL को उपयोग में लाने का सही तरीका। कपास की फसल में माहों, तेला, चरदा, टिड्डे की सुंडियों के नाश के लिए ANTKAAL को 200 मिलीलीटर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से 500 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें। अंतिम छिड़काव तथा फसल काटने के बीच 26 दिनों का अंतराल रखें। अब बात करते हैं चाय के फसल के बारे में। चाय की फसल में चुरदा, अर्धकुंडलक, चाय का मच्छर कीटों के नाश के लिए ANTKAAL को 150 मिलीलीटर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से 500 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें। अंतिम छिड़काव तथा फसल काटने के बीच एक दिन का अंतराल रखें। ANTKAAL टमाटर के खेतों में चुरदा, फल छेदक झिल्ली, सफेद मक्खी जैसे कीटों के खात्मे के लिए भी अत्यंत लाभदायक है। टमाटर की फसल में ANTKAAL को 125 मिलीलीटर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से 500 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें। अंतिम छिड़काव तथा फसल काटने के बीच पांच दिनों का अंतराल रखें। मक्के के खेतों में माहो, तेला, चुरदा, टिड्डे की सुंडियां से निजात पाने के लिए ANTKAAL को 125 मिलीलीटर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से 500 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें।
अंतिम छिड़काव तथा फसल काटने के बीच 42 दिनों का अंतराल रखें। मिर्च के खेतों में चुरदा फसल की छेदक झिल्ली के रोकथाम के लिए अंतकाल को 150 मिलीलीटर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से 500 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें। अंतिम छिड़काव तथा फसल काटने के बीच तीन दिनों का अंतराल रखें। मूंगफली के खेतों में अगर पत्ते का टिड्डा खाने वाली सुंडी करते हैं आपको परेशान, तो इधर लगाइए कान। मूंगफली के खेतों में अंतकाल को 125 मिलीलीटर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से 500 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें। अंतिम छिड़काव तथा फसल काटने के बीच 28 दिनों का अंतराल रखें। सोयाबीन के अगर हैं आप किसान और Stem fly, अरद कुंडलक जैसे कीट करते हैं आपको परेशान, तो अपने खेतों में अंतकाल को 125 मिलीलीटर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से 500 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें। अंतिम छिड़काव तथा फसल काटने के बीच 48 दिनों का अंतराल रखें। अपने खेतों में अंतकाल का उपयोग करते समय उत्पाद की आवश्यक मात्रा मापें और थोड़े से पानी में इसे अच्छे से मिलाएं। निर्देशानुसार हिलाते हुए पानी की शेष निर्दिष्ट मात्रा डालें और नैपसेक स्प्रेयर्स या हाई वॉल्यूम स्प्रेयर्स से छिड़काव करें। एक और जरूरी बात, वो है अंतकाल के उपयोग का समय। तो चलिए उसके बारे में भी आपको जरा जानकारी देता जाऊं। फसल पर फूल आने की अवस्था पर स्प्रे नहीं करें। मधुमक्खियों के सक्रिय समय पर स्प्रे नहीं करें। उपचारित क्षेत्र के नजदीकी फूल वाली फसलें, खरपतवार एवं झाड़ियों को हवा द्वारा फैलाने वाले छिड़काव के अवशेष से प्रभावित नहीं होने दें। माहू द्वारा विकसित अत्यधिक शहद वाले फसल क्षेत्र को उपचारित नहीं करें। फूल वाली फसलों में फूल आने के पांच दिन पहले से फूल बनने की अवस्था पूरी होने तक स्प्रे नहीं करें। इन सभी बातों पर ध्यान और एचपीएम केमिकल्स एवं फर्टिलाइजर्स का विज्ञान करेगा कीटों का समाधान। अंतकाल का इस्तेमाल, फसल हो बेमिसाल। HPM chemicals and fertilisers की पेशकश।